नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 19 अगस्त 2023 के डेली करंट अफेयर्स और एडिटोरियल एनालिसिस में आपका स्वागत है। तीन इंपॉर्टेंट एडिटोरियल के आर्टिकल से कौन-कौन से दोस्तों? तो एल के नाइनटी नाइन, जिसको साउथ कोरिया के रिसर्चर्स ने ढूंढा था और ये बोला था कि भाई रूम टेम्परेचर पे और एम्बिएंट प्रेशर पे ये एक प्रॉपर सुपर कंडक्टर है। फाइनली ओवरऑल दुनिया भर में जब थीसिस की गई, इनके रिजल्ट्स को जब वेरीफाई किया गया, चेक किया गया, तो पता चला कि एल के नाइनटी नाइन सारी कंडीशंस को फुलफिल नहीं कर रहा, मैग्नेटिज्म की और सुपर कंडक्टिविटी की कुछ प्रैक्टिस, कुछ आप कह लो प्रॉपर्टीज इसमें मिसिंग है। तो कुल मिला के एल के नाइनटी नाइन से शुरुआत में जो उम्मीदें थी वो खत्म हो गई है। पाकिस्तान के अंदर जो रिलीजियस लॉज हैं, इसको लेके पाकिस्तान का कंजर्वेटिव एटीट्यूड सामने निकल के आ रहा है, काफी वायलेंस देखने को मिला है, तो इससे रिलेटेड जो एसोसिएटेड आर्टिकल है और जो न्यूज़ेस हैं उसको देखेंगे। फिर भाई इंडिया और जापान की टेक डिप्लोमेसी को लेके एक आर्टिकल है, जीएस पेपर टू के रिस्पेक्ट में आर्टिकल काफी इंपॉर्टेंट है। सेमीकंडक्टर्स के फील्ड में इंडिया जापान का टेक्निकल कॉपरेशन कहां स्टैंड करता है और उसके बेसिस पे कैसे इंडिया यूएस का टेक्निकल कॉपरेशन आगे बढ़ेगा, इसको लेके एक आर्टिकल, इसको डिस्कस करेंगे। फिर बिहार के कास्ट सर्वे के डाटा को लेके एक पिटीशन गई थी सुप्रीम कोर्ट ने कि बिहार का कास्ट सर्वे का डाटा पब्लिश मत होने दीजिए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट बोल रहा है कि कास्ट सर्वे के डाटा के पब्लिश होने से फंडामेंटल राइट्स का कोई भी हनन नहीं है, तो वो डाटा पब्लिश होगा। उसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने यहां पे यह बोला है कि जो लोग एब्यूजिव सोशल मीडिया पोस्ट को इंटेंशनली या अनइंटेंशनली बिना दिमाग लगाए भी फॉरवर्ड करेंगे, उनके ऊपर भी क्रिमिनल एक्शन हो सकता है। ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने तमिलनाडु के ए आई ए डी एम के के M L A S V Shekhar साहब, जिन्होंने जर्नलिस्ट को लेके, वुमेन जर्नलिस्ट को लेके कुछ डेरोगेटरी पोस्ट सोशल मीडिया पे फॉरवर्ड किए थे, बस उन्होंने क्रिएट भी नहीं किए थे, इनके खिलाफ केस चल रहा है, मल्टीपल एफ I Rs filed है, तो इसके बारे में देखेंगे। उसके साथ साथ दोस्तों चंद्रयान थ्री के लैंडर की डी बूस्टिंग, इसको लेके एक आर्टिकल है। डी बूस्टिंग क्या होता है? बेसिकली ऑर्बिट को रिड्यूस करना होता है, इसको समझेंगे। प्लस एक और आज इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि भैया अगर ओवरऑल एक ऐसी मैरिज है जो लीगल नहीं है, इलीगल बोल दी गई, इनवैलिड, वॉइड और वॉइडेबल हिंदू मैरिजेस। अब वॉइडेबल हिंदू मैरिजेस से जो बच्चे पैदा हुए हैं, क्या उन बच्चों का एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी के ऊपर हक होगा या माँ बाप की प्रॉपर्टी के ऊपर हक होगा? इस बात को लेकर सुप्रीम कोर्ट में बहस जारी है। सुप्रीम कोर्ट में 2011 में पिछली बार डिवीजन बेंच का डिसीजन आया था, टू जज की बेंच का, और अब तीन जज की बेंच बैठी है जिसको लीड कर रहे हैं डीवाई चंद्रचूड़ साहब। तो ये क्या बोल रही है यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट, अभी के लिए ऑर्डर रिजर्व क्यों किया गया है, मतलब नहीं दिया गया है, कौन सा टॉपिक यहाँ प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, इसको देखेंगे। और 2018 से लेके अब तक 25 स्टूडेंट सुसाइड के केस निकल के आए हैं, ज्यादातर मेडिकल कॉलेज और इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के हैं। तो यूजीसी यहाँ पे इन पर्टिकुलर केसेस के साथ टैकल करने के लिए इफेक्टिवली क्या कर रही है। तो इतने टॉपिक्स दोस्तों हम डिस्कस करने वाले हैं। इन टॉपिक्स के साथ साथ कुछ और टॉपिक्स मैं आज आपके लिए लेके आऊंगा, जैसे कि फॉर एग्जांपल ग्लोबल साउथ के कंसेप्ट के बारे में मैं बताऊंगा, इसका ओरिजिन और इसका significance. GS paper two global groupings और एग्रीमेंट्स इन्वॉल्विंग इंडिया में टॉपिक काम का है, इसकी डिटेल पीडीएफ भी आपके लिए अवेलेबल करवाई जाएगी। अगला टॉपिक फाइनेंस कमीशन से रिलेटेड है। फाइनेंस कमीशन रिसेंटली क्यों न्यूज में रहा है, GS paper two constitutional bodies के रिस्पेक्ट में टॉपिक है, इसको देखेंगे। इसके साथ साथ इंडिया के अंदर क्या स्ट्रेटेजिक गैस रिजर्व्स बनाने चाहिए। देखिए हमारे यहाँ पे स्ट्रेटेजिक क्रूड ऑयल के रिजर्व्स तो एग्जिस्ट करते हैं और उसको सरकार लगातार बढ़ाने की कोशिश भी कर रही है, बट क्या स्ट्रेटेजिक नेचुरल गैस के रिजर्व्स बनने चाहिए? ये GS paper two government policies and intervention and GS paper three energy infrastructure दोनों में बहुत काम का है। तो बहुत डिटेल में इस पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन को हम लोग यहाँ समझेंगे और इससे रिलेटेड प्रिंसिपल को भी जानेंगे। उसके साथ साथ moving away from take make dispose model towards reduce use recycle model, GS paper two और जीएस पेपर थ्री, इसमें ये पर्टिकुलर न्यूज कॉम की, तो डिटेल में इस टॉपिक को भी समझाऊँगा, साथ साथ इससे एसोसिएटेड कंटेंट है वो डिटेल पीडीएफ के फॉर्म में आपको मिलेगा। फिर बैटरी व्हीकल्स इन इंडिया किस प्रकार से परफॉर्म कर रहे हैं इसके बारे में हम लोग देखेंगे GS paper three science and technology के रिस्पेक्ट में न्यूज काम की है। फिर जीएस पेपर वन के रिस्पेक्ट में role of women and women organisation, क्या है इंपैक्ट इंडिया की डेमोग्राफिक जर्नी का वुमेन्स लाइफ्स के ऊपर, बहुत डिटेल में इस आर्टिकल को समझाऊँगा, प्लस इसकी डिटेल पीडीएफ, सबकी डिटेल पीडीएफ आपके लिए अवेलेबल है। इतने टॉपिक्स, लगभग मैंने आपको यहाँ पे सात टॉपिक्स बताए हैं, छह टॉपिक्स जो बहुत डिटेल में, ये मेंटरशिप कोर्स में छह टॉपिक्स आपको मिलेंगे इनकी डिटेल पीडीएफ के साथ। तो आप चाहें दोस्तों तो मेरा मेंटरशिप कोर्स भी ऑप्ट कर सकते हैं। W W W dot Harshit Dwivedi dot com पे जाके आपको यूपीएससी 2024 का मेंटरशिप कोर्स मिल जाएगा। अभी के लिए एक ईएमआई का ऑप्शन भी आपके लिए अवेलेबल है, दो इंस्टॉलमेंट्स में आपको दे सकते हैं अगर एक इंस्टॉलमेंट में चीजें आपको देने में प्रॉब्लमेटिक है। साथ साथ इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ जो एक करंट अफेयर्स का लेक्चर चल रहा है वो आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज के अपने आर्टिकल को शुरू करते हैं। सबसे पहले एल के नाइनटी नाइन को लेके देखिए, एल के नाइनटी नाइन वाले इस पर्टिकुलर आर्टिकल में बहुत सारी टेक्निकल डिटेल्स लिखी हुई है, उन टेक्निकल डिटेल्स में मैं ज्यादा घुसूँगा नहीं। सीधी बात है दोस्तों, पिछले एक डेकेड में दुनिया भर की कंट्रीज इस बात को लेके रिसर्च कर रही हैं कि कैसे ना कैसे करके हम एक ऐसा सुपर कंडक्टर ढूंढ लें जो कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर सके विदाउट रेजिस्टेंस रूम टेम्परेचर पे और एम्बिएंट प्रेशर पे, लेकिन वो मिल नहीं पा रहा है। साउथ कोरियन रिसर्चर्स ने बहुत बोस्ट के साथ ये अनाउंस किया कि एल के नाइनटी नाइन करके एक ऐसा सुपर कंडक्टर इनको मिल चुका है, ये इलेक्ट्रिक करंट को ट्रांसपोर्ट कर सकता है एम्बिएंट कंडीशंस में। एम्बिएंट कंडीशन मतलब जो रूम टेम्परेचर पे कंडीशंस रहती हैं और कोई भी रेजिस्टेंस यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसफर पे नहीं होगा। लेकिन जब वेरीफाई किया गया इन साउथ कोरियन इंडिपेंडेंट साइंटिस्ट के क्लेम को, इनके प्रीप्रिंट पेपर्स को वेरीफाई किया गया, तब बहुत से फ्लॉज इस पर्टिकुलर थीसिस में निकल के आए, ठीक है ना। साउथ कोरियन ग्रुप ने जो मैनुस्क्रिप्ट्स सबमिट किए थे जो कि एक्सप्लेन कर रहे थे अपने ओवरऑल इस पर्टिकुलर फैक्ट को, उन्होंने कुछ पर्टिकुलर पॉइंट्स को मिस कर दिया था। देखिए, एक पॉइंट तो यह है कि किसी भी पर्टिकुलर रिसर्च के फाइंडिंग्स में जब आप अपने एक अचीवमेंट को बोस्ट करते हो तो उस अचीवमेंट को पब्लिक में लाने से पहले जो जनरल है साइंटिफिक कम्युनिटी में प्रॉपर तरीके से सर्कुलेट करना चाहिए और साइंटिफिक कम्युनिटी में एक ऑर्गेनिक पीयर रिव्यू प्रोसेस के थ्रू उस पर्टिकुलर साइंटिफिक अचीवमेंट की प्रॉपर चेकिंग होनी चाहिए, वेरिफिकेशन होनी चाहिए, नहीं तो बाद में मट्टी पलित होती है, नाक कटती है, जैसे यहाँ पे साउथ कोरियंस की कट रही है। देखिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, दो रीजंस की वजह से पता चल रहा है कि एल के नाइनटी नाइन सुपर कंडक्टर नहीं है। क्या बोला जा रहा है? First, as conventional superconductor inside a weak magnetic field are cooled to induce a superconducting state, they expel the field from the bulk at and under the transition temperature. So a magnet near the superconductor will be pushed away during the transition.
तो भैया एक सुपर कंडक्टर जब एक वीक मैग्नेटिक फील्ड के अंदर होगा तो उसको ठंडा करना पड़ेगा उसमें सुपर कंडक्टिंग स्टेट को लाने के लिए, और ट्रांजिशन के समय पे वो ओवरऑल मैग्नेट्स को रिपेल करेगा, ठीक है ना भाई। लेकिन साउथ कोरियन का ये जो एल के नाइनटी नाइन है ये पूरी तरीके से मैग्नेट को रिपेल नहीं कर रहा था, केवल हाफ रिपेल कर रहा था। तो इसके चलते पता चला कि इस हाफ रिपल्शन से ये प्रूव हुआ कि ये प्रॉपर सुपर कंडक्टर की तरह काम नहीं कर रहा है एम्बिएंट टेम्परेचर्स पे। ये पहली चीज है। दूसरा, South Koreans reported that the electrical resistivity of LK99 dropped sharply around 104 degree Celsius. तो LK99 की इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी 104 डिग्री सेल्सियस पे बहुत तेजी से गिरी। अब ये साइन होता है सुपर कंडक्टिविटी का, लेकिन एक्चुअली में सुपर कंडक्टर नहीं था, तो फिर LK99 की सुपर कंडक्टिविटी कैसे गिरी? तो पता यह चला कि LK99 के अंदर कॉपर सल्फाइड है जो कि एक इंप्योरिटी है, और कॉपर सल्फाइड 104 डिग्री सेल्सियस पे एक फेज ट्रांजिशन करता है, जिसके चलते रेजिस्टिविटी थोड़े समय के लिए डिस्टॉर्ट हो जाती है। इसी के चलते LK99 की भी इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी गिरी थी। इसका मतलब ये नहीं है कि LK99 एक सुपर कंडक्टर। तो कुल मिला के जो यहाँ पे साउथ कोरियन ग्रुप था, इसके जो रिजल्ट्स हैं इनको यहाँ पे रिफ्यूट कर दिया गया। साउथ कोरियन जो ग्रुप है वो ओवरऑल अपने रिजल्ट्स को प्रूव करने के लिए और फैक्ट्स यहाँ पे सामने सबमिट कर सकता है, लेकिन साइंटिफिक पीयर रिव्यू के आभास से अब तक तो ये प्रूव हो चुका है। जो साइंटिफिक कम्युनिटी है वो इस बात को डिस्टॉर्ट कर चुकी है कि LK99 is not a proper superconductor. आगे आ जाते हैं। पाकिस्तान में ब्लास्फेमी के इंस्टेंसेस, चर्चेस के ऊपर, क्रिश्चियन माइनॉरिटी के ऊपर फैसलाबाद पाकिस्तान में अटैक हो रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर ब्लास्फेमी का इल्जाम लगाया जा रहा है और इससे पता चल रहा है कि पाकिस्तान आज की डेट में कितना सेक्टेरियन हो चुका है। एक क्रिश्चियन मैन है जारनवाला से, ऐसा बोला गया कि उसने डेसिक्रेट किया कुरान को और इसके बेसिस पे तगड़ा बवाल हो गया है, क्रिश्चियंस को पाकिस्तान के अंदर टारगेट किया गया। यहाँ पे ऑथर ये बोल रहे हैं कि पूरी तरीके से प्रूव्ड है नहीं कि एक्चुअली में यहाँ पे कुरान का डेसिक्रेशन हो रहा था, बस हवा फैली और उसके बेसिस पे यहाँ पे अटैक होने शुरू हो गए। फिर ओवरऑल कुछ हफ्तों पहले कुछ गनमैन ने एक मैन को गोली मार दी थी ब्लास्फेमी के इल्जाम को लेकर बलूचिस्तान के अंदर। फरवरी में भी एक मैन को लिंच कर दिया गया था और allegation that he had desecrated the Quran in Punjab. और अथॉरिटीज जब ये सब कुछ हो रहा था तो मेयर स्पेक्टेटर्स थी, वो किसी भी चीज को रोक नहीं पा रही थी, पनिश नहीं कर पा रही थी। तो ब्लास्फेमर्स को पनिश करना भी यहाँ पे मुश्किल है। जारन वाला इंसिडेंट के बाद तो ये पता चल रहा है कि अथॉरिटीज बहुत स्लो हैं। भले जो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर हैं पाकिस्तान के, वो बोल रहे हैं कि नहीं भाई हम गलत नहीं करने देंगे लोगों को, हम इस तरह गड़बड़ चीजों को रोकेंगे, बट रुक यहाँ पे कुछ नहीं रहा है। पाकिस्तान के अंदर रिलीजियस माइनॉरिटीज को पहले भी टारगेट किया जाता था, आज की डेट में भी रिपीटेड मॉब वायलेंस के बेस पे इनको टारगेट किया जा रहा है, in the name of blasphemy इनको मारा जा रहा है। ब्लास्फेमी पाकिस्तान के अंदर पनिशेबल बाय डेथ है। भले आज तक किसी को एग्जीक्यूट नहीं किया गया, लेकिन पहले ही यहाँ पे सजा दे दी जाती, कहीं रोक के गोली मार दी जाती। इनफैक्ट एक पाकिस्तान के प्रोविंस को गवर्नर को एक समय पे गोली मार दी गई थी।
तो भैया जो एक्सट्रीमिस्ट सेक्शन है ना, उन्होंने ब्लास्फेमी को बहुत ही पोलराइजिंग इशू बना रखा है पाकिस्तान के अंदर। Islamabad based research sorry centre for research and security studies के हिसाब से 89 पाकिस्तानीज को, जिसमें 18 वुमेन है, इनको मार दिया गया है पिछले 1415 एक्विजिशंस के केसेस में, जो ब्लास्फेमी के एक्विजिशंस है सिंस 1947। मेजर जंप देखने को मिला है ब्लास्फेमी रिलेटेड एक्विजिशंस में पिछले एक डेकेड में। सिविल सोसाइटी जो ग्रुप्स हैं, इंटरनेशनल राइट्स ऑर्गेनाइजेशन है और पाकिस्तान की जो जुडिशरी है, उसने अपने कंसर्न्स को एक्सप्रेस किया है पिछले कुछ सालों में। जो इस्लामाबाद का हाई कोर्ट, उसने तो ये भी सजेस्ट किया था कि पार्लियामेंट को अपने लॉज अमेंड करने चाहिए ब्लास्फेमी से रिलेटेड एलिगेशंस में स्ट्रॉन्गर पनिशमेंट देने के लिए। वायलेंस बढ़ रहा है, ओवरऑल पाकिस्तान के लीडर्स इस मेनेस को एड्रेस करने के लिए ज्यादा कुछ कर भी नहीं पा रहे हैं। सेनेट ने एक बिल पास किया था अगस्त में ताकि पनिशमेंट बढ़ाया जा सके उन लोगों के अगेंस्ट जो कि डेरोगेटरी रिमार्क्स पास कर रहे हैं प्रॉफिट के फैमिली मेंबर्स के ऊपर या फिर उनके क्लोज कंपेनियंस के ऊपर या फर्स्ट फोर कैलिफ्स के ऊपर। तो बेसिकली जो एक्सट्रीमिस्ट सेक्शन है पाकिस्तान की सोसाइटी में वो बहुत ज्यादा डोमिनेंट है और कहीं ना कहीं जो रिलीजियस माइनॉरिटीज है पाकिस्तान के अंदर वो हमेशा की तरह आज भी उतनी ही वेलनरेबल है। सेक्टेरियन फॉल्ट पाकिस्तान की स्टेट और सोसाइटी में बहुत ज्यादा बड़ा है और अथॉरिटीज भी ज्यादा कुछ करती नहीं है रिलीजियस माइनॉरिटीज को प्रोटेक्ट करने के लिए। नाम के लिए दुनिया में अपनी नाक कट बचाने के लिए थोड़ा बहुत एक्शन ले लेंगे, लेकिन ऑब्वियस सी बात है ओपनली यहाँ पे माइनॉरिटीज को मार दिया जाता है ब्लास्फेमी के इल्जाम लगा के, ज्यादा कोई कुछ कर पाता नहीं। ठीक है, तो ये ओवरऑल हमने एक आर्टिकल देखा, मेंटरशिप कोर्स के बारे में आपको पहले बता ही चुका हूं। A fab way to conduct India Japan tech diplomacy, ये चीज क्या है भाई? तो भैया इंडिया और जापान ने जुलाई 2023 में एग्री किया है कि हम लोग कोलैबोरेट करेंगे सेमीकंडक्टर्स को लेके, एक रेजिलिएंट सप्लाई चेन बनाई जाएगी क्रिटिकल टेक्नोलॉजी और वर्क को लेके for the joint development of semiconductor ecosystem. तो ये जो सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम के लिए इंडिया जापान के बीच में टेक डिप्लोमेसी हो रही है, ये पांच एरियाज पे फोकस करेगी: semiconductor design, manufacturing, equipment research, establishing resilience in semiconductor supply chain and talent development. तो इससे गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट और इंडस्ट्री टू इंडस्ट्री कोलैबोरेशंस बढ़ेंगे। ये जो पर्टिकुलर डील निकल के आई है ना, ये सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री को एक्सपेंड करेगी, स्पेशलाइज्ड चिप्स बनाएगी, ठीक है, पूल ऑफ टैलेंट जो है सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री में इसको और स्किल प्रोवाइड की जाएंगी, number of semiconductor fabrication plants को बढ़ाया जाएगा, जो पार्टनरशिप है वो एक्सचेंज करेगी टेक्निकल नॉलेज का, रिसर्च का, इनोवेशन का between Indian and Japanese semiconductor industries. Technology transfer को फैसिलिटेट किया जाएगा बिटवीन टोक्यो एंड नई दिल्ली। बहुत सारे सेमीकंडक्टर एडवांसमेंट में इंडिया जापान एक दूसरे के साथ मिलकर काम करेंगे। और बाय the way मैं आपको बता दूं, जापान हाईली एडवांस्ड है सेमीकंडक्टर टेक्नोलॉजीज में।
वो अलग बात है कि जापान के अंदर जो इन्वायरमेंटल लॉज हैं और जो आप कह लो लेबर कॉस्ट है, उसके चलते जापान के सेमीकंडक्टर्स भी बड़ी क्वांटिटी में चाइना के अंदर बनते हैं, लेकिन जापान के पास वो टेक्नोलॉजी है जिसके बेसिस पे सेमीकंडक्टर्स में एक्सेल किया जा सकता है। इस रिस्पेक्ट में अगर दिल्ली और जापान मिलकर एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट कर रहे हैं, न्यू दिल्ली और टोक्यो, तो ऑब्वियस सी बात है ये लॉन्ग टर्म में दोनों कंट्रीज की पॉलिसी को अलाइन करेगा, जिससे सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग और रिसर्च को इंडिया के अंदर प्रमोट किया जा सके। इसको मेक इन इंडिया इनिशिएटिव और जापान के सोसाइटी 5.0 विजन के साथ जोड़ा जाएगा, ताकि goal of technological self reliance को पूरा किया जा सके, इनोवेशन ड्रिवन ग्रोथ को पूरा किया जा सके। बायलेटरल एग्रीमेंट्स यहाँ पे साइन होंगे टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के लिए, कॉपरेशन इन सेमीकंडक्टर रिसर्च के लिए, reciprocal trade in semiconductor related products के लिए। और ये जो कोलैबोरेशन है, it will stand as a testament to the power of strategic alliances and technological synergy. किसके बीच में? इंडिया और जापान के बीच में। तो ये सेमीकंडक्टर की टेक्नोलॉजी इनोवेशन लाएगी, इकोनॉमिक ग्रोथ लाएगी, नेशनल सिक्योरिटी लाएगी, ना केवल इंडिया के अंदर, जापान के अंदर भी। जापान की एडवांस सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री है, ग्लोबल लीडर रह चुका है जापान चिप मैन्युफैक्चरिंग और रिसर्च में। तो जापान को सेमीकंडक्टर्स के बारे में सब कुछ पता है। इंडिया के अंदर एक बहुत तेजी से बढ़ता इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेक्टर है। सेमीकंडक्टर प्रोडक्ट्स की डिमांड इंडिया के अंदर अलग अलग इंडस्ट्रीज में आगे आने वाले समय में बहुत तेजी से बढ़ेगी। तो अगर इन दोनों ही सामंजस्य को आप जोड़ देते हो तो जापान और इंडिया को बहुत बेनिफिट होगा। देखिए, आप बोलोगे कि सर जापान को क्या बेनिफिट होगा? जापान की कंपनी अगर इंडिया को टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करती है सेमीकंडक्टर्स की, तो उससे जापान को क्या फायदा होगा? भाई वही फायदा होगा जो जापान को चाइना के अंदर इन्वेस्ट करके हुआ था। जापान अपनी टेक्नोलॉजी के बेसिस पे, अपने स्किल्स के बेसिस पे, अपने पैसे के बेसिस पे अगर कोई सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग प्लांट इंडिया के अंदर खोलता है और उससे जो सेमीकंडक्टर्स बनाए जाते हैं वो इंडिया के डोमेस्टिक मार्केट में बेचे जाते हैं, दुनिया भर में एक्सपोर्ट किए जाते हैं। तो ये जो पर्टिकुलर कंपनी बना के डोमेस्टिक या एक्सपोर्ट मार्केट में बेच रही है, ये है तो जापान की कंपनी ना, पैसा तो यहाँ जापान भी कमाएगा ना, भले वो बिग इंडिया के मार्केट में रहो। और इंडिया के लिए बेनिफिशियल ये है कि लॉन्ग टर्म में अगले कुछ डेकेड्स में इंडिया टेक्नोलॉजिकली और रिसर्च और डेवलपमेंट की फील्ड में आगे बढ़ेगा। तो यहाँ पे क्विड प्रो को है, दोनों एक दूसरे के लिए काम कर रहे हैं और अपने लिए भी काम कर रहे हैं। अब देखिए, पिछले कुछ सालों में सप्लाई चेन डिसरप्शंस और जियोपॉलिटिकल टेंशंस देखने को मिले इंडो पैसिफिक रीजन में। तो इसीलिए डाइवर्सिफाई करना सेमीकंडक्टर सप्लाई चेन को बहुत ज्यादा जरूरी है, क्रॉस कंट्री कोलैबोरेशंस को आगे बढ़ाना बहुत ज्यादा जरूरी है। देखिए, सेमीकंडक्टर्स को लेकर दो तीन कंट्रीज के ऊपर डिपेंडेंस ज्यादा है। एक तो चाइना के ऊपर डिपेंडेंस ज्यादा है, ताइवान के ऊपर डिपेंडेंस ज्यादा है। अब चाइना की दुनिया भर की कंट्री से लड़ाई कर रही है, चाइना मोनोपोलिस्टिक टेंडेंसीज को दिखा रहा है, डिक्टेटोरियल टेंडेंसीज को दिखा रहा है, ना केवल अपनी कंट्री के अंदर दुनिया भर में। तो चाइना के ऊपर जो डिपेंडेबिलिटी थी यूएस और यूरोपियन नेशंस की, कहीं ना कहीं इसकी वजह से यूरोपियन नेशंस और यूएस वल्नरेबल फील कर रहे हैं, तो वो चाइना के ऊपर अपनी डिपेंडेंसी कम करना चाहते हैं। ताइवान एक ज्यादा स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि कल की डेट में अगर चाइना ताइवान के ऊपर अटैक कर देता है तो उस केस में ताइवान से भी जो सेमीकंडक्टर सोर्स हो रहे हैं वो कॉम्प्रोमाइज हो जाएंगे। इसलिए बड़े स्केल पे अल्टरनेटिव्स को डेवलप करना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है।
इसलिए ज्वाइंट रिसर्च इनिशिएटिव चलाना to enable the pooling of resources and expertise to tackle complex challenges semiconductor design, manufacturing process, material science, ये जरूरी हो जाता है। कोलैबोरेटिव अप्रोच को एक्सेलरेट करना इनोवेशन के लिए और डेवलपमेंट के लिए कटिंग एज सॉल्यूशंस को। पार्टनरशिप ये भी एम्फेसाइज करती है कि ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट किया जाए स्किल एक्सचेंज प्रोग्राम के थ्रू, वर्कशॉप्स के थ्रू, ट्रेनिंग के थ्रू। इंडिया की जो स्ट्रेंथ है ना सेमीकंडक्टर डिजाइन और पैकेजिंग में, ये ऑफर करती है कि हम जो लीडर हैं इस पर्टिकुलर इंडस्ट्री में उनके साथ फोर्सेस ज्वाइन करें, जापान के साथ एग्रीमेंट करके ओवरऑल आगे आने वाले समय में बड़े स्केल पे हम technology partnership China sorry US के साथ भी कर सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं यूएस और जापान के अंदर भी सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग को लेके काफी कन्वर्जेंस है, काफी सिंक्रोनाइजेशन है, ठीक है ना। तो agreement with Japan follows close on the heels of charting of a technology partnership for future between United States and India. तो यूएस और इंडिया भी investment, innovation, workforce development facilitate कर सकते हैं long term strategic development of complementary semiconductor ecosystems. इसके लिए देखिए तो जल्दी ही ओवरऑल न्यू दिल्ली मतलब इंडिया जॉर्जिया टेक यूनिवर्सिटी के साथ भी एक एग्रीमेंट साइन करने वाला है। और इसके साथ साथ आपको पता ही है कि मिक्रॉन टेक्नोलॉजी और अप्लाइड मटेरियल्स इंडिया के अंदर बड़े स्केल पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं एक सेमीकंडक्टर यूनिट और रिसर्च डेवलपमेंट सेंटर बनाने के लिए। तो ये इंडिया यूएस का कॉर्पोरेशन और एक इंडिया जापान का कॉर्पोरेशन, ये एक पाइवटल रोल प्ले करेगा in shaping the global semiconductor landscape. Technology धीरे धीरे करके इवॉल्व होगी, कोलैबोरेशन डायनामिक होगा, नए स्केल पे सेमीकंडक्टर मिनिचराइजेशन किया जाएगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की टेक्नोलॉजी को इसके साथ इनोग्रेट करके इसके साथ क्वांटम कंप्यूटिंग भी जोड़ी जाएगी और लॉन्ग टर्म में इसके फार रीचिंग इंप्लीकेशंस होंगे ग्लोबल टेक्नोलॉजी इकोसिस्टम के लिए। ग्लोबल पार्टनरशिप्स को इंडो पैसिफिक के डोमेन में बढ़ाया जाएगा। इस रिस्पेक्ट में देखिए तो रिसेंटली यूएस का चिप्स और साइंस एक्ट आया है 2022 का। ये स्ट्रेटेजिक कर्व्स प्लेस करता है on the expansion of semiconductor manufacturing by countries posing a direct threat to the US. और देखिए जापान यूएस जैसी कंट्रीज एक्टिवली चाइना के ऑप्शंस ढूंढ रही। जनवरी 2023 में अगर आप देखो तो जापान ने और नीदरलैंड्स ने यूएस के साथ मिलकर जो एक्सपोर्ट था सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग मटेरियल्स का टू चाइना, उसके ऊपर थोड़ी रोक लगा दी, उसको रिस्ट्रिक्ट कर दिया है। तो दुनिया भर की कंट्रीज यूएस को सपोर्ट कर रही है ताकि चाइना के पास जो चिप मैन्युफैक्चरिंग एबिलिटी है वो थोड़ी हद तक रुके। आज की डेट में चाइना चिप मैन्युफैक्चरिंग एबिलिटी में, सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग में इतना आगे बढ़ चुका है कि चाइना कुछ यूएस को चैलेंज कर रहा है। अब ओवरऑल इस पर्टिकुलर मूव से जापान को नुकसान जरूर होगा, क्योंकि देखिए जापान की जो चिप मेकिंग कंपनीज है उन्होंने अपना परमानेंट हेडक्वार्टर्स और ऑफिसेस चाइना के अंदर बना रखे हैं। तो चाइना के अंदर से जो भी सेमीकंडक्टर चिप्स बेची जा रही है उससे पैसा जापान भी कमाता है, यूएस भी कमाता है। लेकिन अब बात आ गई यहाँ पे स्ट्रेटेजिक कंपटीशन की। तो देखिए लॉन्ग टर्म में जापान और यूएसए ये अपनी कंट्रीज में सेमीकंडक्टर चिप की मैन्युफैक्चरिंग नहीं करेंगी, ये अल्टरनेटिव ढूंढेंगी। तो यहाँ पे इंडिया को एक पोटेंट अल्टरनेटिव की तरह अपने आप को डिस्प्ले करना है। अब इंडिया कभी-कभी यहाँ मात खा जाता है। इंडिया के अंदर बहुत सारे इन्वायरमेंटल लॉज हैं, जुडिशरी एक्टिव है, अगर कोई गड़बड़ हो जाए तो नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल में, हाई कोर्ट में पहुंच जाते हैं लोग। दूसरा, इंडिया का डेमोग्राफिक डेवलपमेंट अभी के केस में उतना डेवलप हुआ नहीं है, बड़े स्केल पे सेमीकंडक्टर स्किल्स हमारे देश के पॉपुलेस के पास है नहीं। तीसरा, बड़े स्केल पे इंडिया की जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट फैसिलिटी है वो उतनी एडवांस हुई नहीं है कि यूएस और जापान के लेवल की सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग को संभाल पाए। तो इन सब चीजों में कहीं ना कहीं इंडिया डिसएडवांटेज है, इसलिए बड़े स्केल पे सेमीकंडक्टर की मैन्युफैक्चरिंग और इन्वेस्टमेंट इंडिया के अंदर आ नहीं रही है, बट इंडिया डेफिनेटली कोशिश कर रहा है अलग अलग पार्टनरशिप्स को बना के धीरे धीरे करके सेमीकंडक्टर बेस्ड जो टेक्नोलॉजीज हैं उनको इंडिया के अंदर इंस्टॉल करके उसकी मैन्युफैक्चरिंग को शुरू करना, ये ग्रेजुअली होगा और ग्रेजुअली कहीं ना कहीं इंडिया ऐसा करने की कोशिश कर रहा है। और कहीं ना कहीं क्वाड कंट्रीज में जो दो टेक्नोलॉजिकली सबसे एडवांस्ड कंट्रीज हैं, एक है यूएस और दूसरी है जापान, ये कहीं ना कहीं इंडिया के अंदर कॉन्फिडेंस दिखा रहे हैं, क्योंकि जापान भी इंडिया के साथ सेमीकंडक्टर का एग्रीमेंट साइन कर रहा है और यूएस भी यहाँ पे साइन कर रहा है। इन सेमीकंडक्टर्स की टेक्नोलॉजी को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की टेक्नोलॉजी के साथ जोड़ा जाएगा। जापान और यूएस की टेक्नोलॉजिकल प्रोवेस को यूज करके इंडिया की इनोवेशन और डिजाइन कैपेसिटीज के साथ मिला के कोलैबोरेशन किया जाएगा सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री के ऊपर, ताकि एक फ्यूचर हम बना पाए जिस जो कैरेक्टराइज्ड हो by advanced electronics, enhanced connectivity and a shared commitment to pushing the boundaries of the technological excellence. तो भाई यहाँ पे हमारा एडिटोरियल खत्म होता है। अब हम लोग आ जाते हैं करंट अफेयर्स के ऊपर, ठीक है ना। करंट अफेयर्स में सुप्रीम कोर्ट ने साफ-साफ बोल दिया है कि बिहार का जो कास्ट सर्वे का डाटा है वो भाई यहाँ पे पब्लिश होगा, इसको आप रोक नहीं सकते। सुप्रीम कोर्ट ने फ्राइडे को रिफ्यूज कर दिया। जो पिटिशनर्स यहाँ पे बोल रहे हैं कि बिहार के अंदर कास्ट सर्वे कंक्लूड हो गया है, नीतीश कुमार की सरकार ने कास्ट सर्वे कंडक्ट करके लोगों के फंडामेंटल राइट टू प्राइवेसी को वायलेट किया। क्योंकि जब आप कास्ट सर्वे कंडक्ट करते हो तो आप लोगों से जाके उनकी कास्ट पूछते हो कि भाई आपकी कास्ट क्या है, आपकी कास्ट क्या है। 500 करोड़ के खर्चे पर बिहार की सरकार ने यह कास्ट सर्वे कंडक्ट किया है। अब कुछ पेटिशनर्स यहाँ पे ओवरऑल, और पेटिशनर्स कौन है, senior advocate C S Vaidyanathan साहब है, जो कि एनजीओ यूथ फॉर इक्वालिटी के बिहाफ पे इस सर्वे के अगेंस्ट सुप्रीम कोर्ट में केस लड़ रहे हैं। ये बोल रहे हैं कि कास्ट सर्वे कंडक्ट करा के बिहार ने, बिहार ने लोगों से उनकी कास्ट का डाटा पूछ के उनके फंडामेंटल राइट को वायलेट किया। सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे क्या बोल रही है कि भैया राइट टू प्राइवेसी यहाँ पे कैसे इफेक्ट हुआ। एक पर्टिकुलर सोसाइटी में लोग रहते हैं तो एक नेबर को दूसरे नेबर के बारे में पता है कि हाँ भाई इसकी क्या कास्ट है, तो कास्ट तो वैसे भी पब्लिक में उजागर है। इस पर्टिकुलर कास्ट सर्वे में 17 क्वेश्चंस पूछे गए, तो इन 17 क्वेश्चंस में सुप्रीम कोर्ट का यह बोलना है कोई भी एक क्वेश्चन ऐसा नहीं लग रहा जिसके बारे में ओपनली सोसाइटी में लोगों को पता ना हो। तो कहीं से भी ये जो पर्टिकुलर कास्ट सर्वे हुई है ये ओवरऑल फंडामेंटल राइट्स को वायलेट करती नजर नहीं आ रही, ऐसा वैद्यनाथन जी को क्वेश्चन किया किसने यहाँ पे, सुप्रीम कोर्ट ने। तो सुप्रीम कोर्ट के जो जज साहब हैं वो ओवरऑल, जैसे जस्टिस खन्ना है, वो बोल रहे हैं कि भाई कंपल्शन तो यहाँ पे है नहीं, ठीक है ना भाई, उसके बावजूद भी लोग यहाँ पे कास्ट के रिस्पेक्ट में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हैं। तो फंडामेंटल राइट एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर के बेसिस पे इन्फ्रिंज नहीं की जा सकती, ये बात बिल्कुल सही है, लेकिन कास्ट के रिस्पेक्ट में क्वेश्चन पूछ के फंडामेंटल राइट्स इन्फ्रिंज हो भी नहीं रहे हैं। अच्छा, एक और यहाँ पे क्वेश्चन उठाया गया है, वो क्वेश्चन क्या है?
कि भाई देखिए, कास्ट सेंसस कंडक्ट करवाने की जो ताकत है वो केवल केंद्र की सरकार के पास है। पेटिशनर्स का यह बोलना है कि शेड्यूल 7 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट किया है बिहार की सरकार ने, सेंसस एक्ट 1948 को वायलेट किया है, सेंसस रूल 1990 को वायलेट किया है। पेटिशनर्स का बोलना है कि यूनियन लिस्ट जो है seven schedule of the constitution में उसके एंट्री 69 में आप कह लो इस इन्यूमरेशन के बारे में लिखा हुआ है। तो इस रिस्पेक्ट में इन पेटिशनर्स का बोलना है कि सेंसस एक्ट 3, 4, 4A का वायलेशन हो रहा है 1948 के, और सेंसस रूल्स 1990 के रूल्स 3, 4 और 6A का वायलेशन हो रहा है। राज्य की सरकार के पास अथॉरिटी नहीं है सेंसस मतलब इस प्रकार की कास्ट सर्वे कंडक्ट करने की अथॉरिटी केंद्र की सरकार के पास, और केंद्र की सरकार ने ऐसा कोई भी नोटिफिकेशन नहीं निकाला है। तो फाइनल जजमेंट तो देखिए सुप्रीम कोर्ट ने अभी तक इस पर्टिकुलर केस में दिया नहीं है। यहां पे पेटिशनर्स इमीडिएट बेसिस पे सुप्रीम कोर्ट से यह रिक्वेस्ट कर रहे थे कि ओवरऑल बिहार की सरकार इस कास्ट सर्वे के रिजल्ट को पब्लिश ना कर पाए। तो सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला कि भाई देखिए, एक हाई कोर्ट, पटना हाई कोर्ट इस कास्ट सर्वे की लीगैलिटी को ऑलरेडी 1 अगस्त को अपहेल्ड कर चुकी है और अभी के लिए हमें प्राइमा फेसी ये कन्विंस नहीं हो रहा है कि ये कास्ट सर्वे किसी भी प्रकार से लोगों के फंडामेंटल राइट्स को वायलेट कर रहा है। हाँ, केंद्र की सरकार की ताकतों को ये अपोज कर रहा है, नहीं कर रहा है, उसके कॉन्फ्लिक्ट में है कि नहीं, इसके बारे में हम आगे बहस करेंगे। एक बात तो सच है, इस प्रकार का डाटा, इस प्रकार का इन्यूमरेशन राज्य की सरकार के वेलफेयर मेजर्स में डेफिनेटली काम देगा। कल की डेट में राज्य की सरकार अगर कोई वेलफेयर पॉलिसी बनाती है तो उस वेलफेयर पॉलिसी में अगर कास्ट बेस्ड डाटा अवेलेबल है तो उसके बेसिस पे बेटर वेलफेयर पॉलिसी बनाई जा सकती है। तो वेलफेयर और सोशल इकोनॉमिक मेजर्स में ये पॉलिसी काम की है। लेकिन हाँ, कल की डेट में इसी पॉलिसी को अगर रिजर्वेशन प्रोवाइड करने के लिए इस्तेमाल किया जाने लगा तो ये कहीं ना कहीं सोसाइटी को तोड़ने लगेगी। तो सुप्रीम कोर्ट अभी इस पर्टिकुलर चीज के ऊपर और बहस करेगी कि क्या एक्चुअली में यहाँ पे कास्ट सर्वे कंडक्ट करवाना केंद्र की ताकतों में है या फिर राज्य की सरकार इसको कर सकती है। राज्य की सरकार के रिस्पेक्ट में हाई कोर्ट ने, पटना हाई कोर्ट ने तो राज्य की सरकार के फेवर में डिसीजन दिया। सुप्रीम कोर्ट ने अभी के लिए इस पर्टिकुलर कास्ट सेंसस को रोकने से, इसके रिजल्ट्स को पब्लिश करने से मना कर दिया, मतलब पब्लिश करने को जो रोकने की पिटीशन थी उसको मना कर दिया। तो पटना हाईकोर्ट ने भी बोला था कि हाँ भाई, कास्ट सर्वे के रिजल्ट्स को पब्लिश किया जा सकता है बिहार की सरकार के द्वारा, और अभी सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के हिसाब से भी बिहार की सरकार कास्ट सर्वे के रिजल्ट्स को पब्लिश कर सकती है। पब्लिश होंगे कास्ट सर्वे के रिजल्ट्स, वो नहीं रुकेंगे। हाँ, एक्चुअली में बिहार की सरकार का एक कास्ट सर्वे कंडक्ट करना केंद्र की सरकार के नियम कानूनों के अगेंस्ट जाता है, इसके बारे में अभी और बहस होगी सुप्रीम कोर्ट में, बाद में जजमेंट आएगा। ठीक है भाई। फिर ओवरऑल तमिलनाडु के अंदर एक एमएलए है एआईएडीएमके के एसवी शेखर साहब। अब सुप्रीम कोर्ट में इनके खिलाफ चल रहा है केस। एक्चुअली में 19 अप्रैल 2018 को एक फेसबुक पोस्ट को मिस्टर शेखर साहब ने फॉरवर्ड कर दिया।
वो फेसबुक पोस्ट किससे रिलेट करता है? तो भैया जो वुमेन जर्नलिस्ट है ना आपके तमिलनाडु के अंदर, उनको अब्यूज कर रहा था वो फेसबुक पोस्ट। उसमें कुछ ऐसा था कि जो वुमेन जर्नलिस्ट हैं वो अपने कंपनी के टॉप बॉसेस के साथ you know sexual favours करती हैं अपने आप को फील्ड में रखने के लिए, इस प्रकार की कोई बकवास चीज लिखी हुई थी। अब इस बकवास से रिलेटेड फेसबुक पोस्ट को फॉरवर्ड कर दिया मिस्टर शेखर ने, तो बहुत सारी मल्टीपल क्रिमिनल पिटिशंस फाइल हो गई कोर्ट में इनके अगेंस्ट, ठीक है ना। तो अब जब कोर्ट में इनके अगेंस्ट पिटीशन फाइल हो गई, पहले तो ये कोर्ट के पास गए थे एंटीसिपेटरी बेल फाइल करने के लिए कहीं इनको पकड़ के जेल में ना डाल दिया जाए, क्योंकि डीएमके की सरकार है, लेकिन इनको जेल में डाला नहीं गया और बाद में इनको बेल भी मिल गई। अब ये पहुँचे हाईकोर्ट के अंदर और हाईकोर्ट के अंदर बोल रहे हैं कि मेरे खिलाफ ये जो पर्टिकुलर पिटीशन डाली गई हैं इनको हाईकोर्ट क्वैश कर दे, मैंने गलती से उस सोशल मीडिया पोस्ट को फॉरवर्ड कर दिया था, मेरा इंटेंशन नहीं था उसको फॉरवर्ड करने का, ऐसा वी शेखर साहब बोल रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे क्या बोल रही? सुप्रीम कोर्ट बोल रही है कि भाई ये नहीं चल पाएगा, अगर आप मैकेनिकली भी एब्यूजिव या डेरोगेटिव सोशल मीडिया पोस्ट को बिना पढ़े या बिना सोचे फॉरवर्ड करते हो तो आपको कंसीक्वेंसेस फेल करने पड़ेंगे, फेस करने पड़ेंगे, you are subject to criminal action. तो जो भी क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स चल रही है यहाँ पे वी शेखर साहब के अगेंस्ट वो चलती रहेंगी। सुप्रीम कोर्ट ने इस पर्टिकुलर केस को ड्रॉप करने से मना कर दिया है। जो केस इनके अगेंस्ट चलाया गया वी शेखर साहब के अंदर, वो तमिलनाडु के एक harassment of women related crime में चलाया गया, स्टेट स्पेसिफिक लेजिस्लेशन के अंदर चलाया गया। और सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे साफ साफ बोल दिया है कि भाई ऑनलाइन सोशल मीडिया पोस्ट को भले ही तुम बिना दिमाग लगाए सर्कुलेट करते हो, लेकिन अगर वो एब्यूजिव है, डेरोगेटरी है, तो तुमको भी लपेटा जा सकता है, तुम्हारे खिलाफ भी क्रिमिनल एक्शन हो सकता है। कल की डेट में तुम ये बोल के कि साहब मैंने तो दिमाग लगाया नहीं, पढ़ा नहीं, ऐसे फॉरवर्ड कर दिया, बच नहीं सकते। समझ गए बात को? फिर अगला, Chandrayaan three lander successfully undergoes deboosting says ISRO. यहाँ पे भैया क्या न्यूज निकल के आई है? तो भैया lander module third moon mission Chandrayaan three का, इसका प्रोपल्शन मॉड्यूल अलग हो गया था लैंडर मॉड्यूल से, ये मैंने आपको पहले ही बताया है। अब इसके लैंडर मॉड्यूल की डीबूस्टिंग हो रही है। डीबूस्टिंग मतलब ये मून है, इसके ऊपर ये ऑर्बिट है। अब इस ऑर्बिट की आप कह लो मून से जो दूरी है इसको धीरे धीरे करके कम करना। कैसे कम करना है? तो यहाँ पे आप कह लो चंद्रयान ने इसको फट से एक अंदर मारा और इस पर्टिकुलर ऑर्बिट में भेज दिया, तो इसको आप बोलते हो डीबूस्टिंग, मतलब मून की सरफेस से जो दूरी है इस पर्टिकुलर लैंडर रोवर की, इसको कम करना। इसको कैसे कम करते हो? डीबूस्टिंग से। तो डीबूस्टिंग से करके जो ऑर्बिट है उसको 113 किलोमीटर बाई एक सौ सत्तावन किलोमीटर का कर दिया। जो अगला सेकंड डीबूस्टिंग ऑपरेशन है वो 20 अगस्त को होगा। आज 19 अगस्त को हम लेक्चर रिकॉर्ड कर रहे हैं, मतलब कल होगा, ठीक है ना। तो 20 अगस्त को होगा सेकंड डीबूस्टिंग ऑप्शन दिन के 2 बजे, मतलब रात के 2 बजे। तो ये जो डी बूस्टिंग ऑपरेशन है, इससे क्या हो रहा है? इससे ये हो रहा है कि धीरे धीरे करके इस चंद्रयान के लैंडर रोवर मॉड्यूल को मून की सरफेस के पास पहुँचाया जा रहा है। और 23 अगस्त 2023 को शाम को पांच बज के सैंतालीस मिनट पे ये लैंडर रोवर मॉड्यूल मून की सरफेस को टच करेगा। Propulsion module lander rover module से अलग हो गया। प्रोपल्शन मॉड्यूल के अंदर जो साइंटिफिक पेलोड है वो अगले 3 से 6 महीने और काम करेगा। और ये जो लैंडर रोवर मॉड्यूल है ये एक लूनर डे 14 अर्थ डेज के बराबर वहाँ पे काम करेगा।
ठीक है भाई, अब ओवरऑल ये सक्सेसफुल होते हैं नहीं होते हैं, इनको लेके आगे आने समय में और न्यूज आएंगी। रिसेंटली इसरो ने दो वीडियोस भी रिलीज की हैं जो कि चंद्रयान थ्री से खींची गई हैं। फर्स्ट वीडियो में दिखाया जा रहा है लैंडर पोजीशन डिटेक्शन कैमरा से खींची हुई फोटो, और दूसरे से दिखाया जा रहा है लैंडर इमेजर कैमरा वन से ली गई वीडियो। ठीक है ना भाई, तो ये वो वीडियोस यहाँ पे जरूरी वो की गई हैं। फिर आपके लो एक्स अकाउंट, ट्विटर अकाउंट पे लैंडर रोवर के ये ट्वीट किया जा रहा है thank you mate for the ride. मतलब ऑब्वियस सी बात है, ये लोगों के साथ कनेक्ट करने के तरीके हैं। हम बस यही उम्मीद करेंगे फाइनल टेस्ट यहाँ पे तेईस अगस्त को आएगा दोस्तों। तेईस अगस्त को एक्चुअली में अगर ये लैंडर रोवर की सॉफ्ट लैंडिंग हो जाती है मून की सरफेस पे, तो आप समझ लो इंडिया इतिहास रच देगा यहाँ पर। अगला, SC reserves order on whether children from invalid marriage can inherit ancestral property. भाई देखिए, सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक बहस चल रही है इस बात को लेके कि वो बच्चे जो कि एक ऐसी रिलेशनशिप, एक ऐसी शादी से पैदा हुए हैं जिस शादी को अमान्य माना गया है, क्या उन बच्चों को एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी मिलेगी? एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी मतलब देखिए, एक तो होती है पेरेंट्स की प्रॉपर्टी, एक कपल है, पेरेंट्स है, माँ बाप है, उन्होंने कुछ पैसा कमाया, वो उनकी प्रॉपर्टी है। इन पेरेंट्स के जो पेरेंट्स थे उनकी प्रॉपर्टी थी, ठीक है ना, तो वो एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी थी। तो इन दो लोगों से जो बच्चे पैदा हुए हैं यहाँ पे, ठीक है ना भाई, अब वो मैरिज, अब देखो यहाँ पे काफी खिचड़ी पकी हुई है, समझ के बात को, मैरिज इनवैलिड है, तो मैरिज इनवैलिड है तो हो सकता है जो आदमी है उसकी किसी और औरत से शादी हो रखी हो लीगल, और जो औरत है उसकी किसी और आदमी से लीगल शादी हो रखी हो, तो उनके अपने अलग बच्चे होंगे, तो यहाँ पे काफी खिचड़ी पक जाएगी। तो सुप्रीम कोर्ट में ये केस चल रहा है कि जो वॉइड मैरिजेस हैं, उस वॉइड मैरिजेस से बच्चे पैदा हुए हैं उनको क्या एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी के अंदर हक मिलेगा? पेरेंटल प्रॉपर्टी के तो उनको हक मिलेगा, ये तो बोल ही दिया गया है, और एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी के अंदर भी हक मिलेगा, ये भी सुप्रीम कोर्ट मान के ही बैठी है। देखिए इस पर्टिकुलर केस के रिस्पेक्ट में पहले ऑलरेडी लीगल बहस हो चुकी है। 2011 में डिवीजन बेंच के पास ऑलरेडी ये केस पहुंचा था। अगर आप यहां पे सेक्शन 16 क्लॉज 3 देखते हो Hindu marriage act, Hindu marriage act के सेक्शन 16 क्लॉज 3 में लिखा हुआ है कि ओवरऑल वो बच्चे जो किसी पर्टिकुलर एक ऐसे शादी की यूनियन से पैदा हुए हैं जहां पे शादी बाद में वॉइड बोल दी गई है, वहां पे बच्चों के पास क्लेम नहीं होगा किसका, प्रॉपर्टी का। लेकिन 2011 में जो सुप्रीम कोर्ट की बेंच बैठी थी उसने साफ-साफ बोला था कि भाई बच्चे तो इनोसेंट है ना, जब बच्चे पैदा हो रहे हैं वो तो कोख में है ना माँ की, उनको क्या पता कि माँ बाप के बीच में क्या खिचड़ी पक रही है, उनकी शादी लीगल है नहीं है, तो बच्चे यहाँ पे इनोसेंट है। तो irrespective of the relationship and independent of the relationship between parents, बच्चों को उनका अधिकार मिलेगा। बच्चे are entitled to rights which are given to other children born in marriage marriage. तो वैलिड मैरिज के अंदर जो बच्चे पैदा हो रहे हैं उनको जो अधिकार मिल रहा है वो यहाँ पे इन बच्चों को भी अधिकार मिल रहा है जहां पे भाई प्रॉपर तरीके से पेरेंट्स की शादी नहीं हुई। ये तो कुछ पुष्पा जैसा हिसाब बनना ना कि पुष्पा के जो पेरेंट्स थे और वो उसका जो दूसरा भाई था।
जो उसके बाप का लीगल बेटा था वो उससे आके लड़ता रहता था। तो यहाँ पे एक्चुअली में जो इलेजिटिमेट मैरिजेस के अंदर जो बच्चे पैदा हो रहे हैं, उनको पैदा होने के समय पे नहीं पता था कि उनके माँ बाप क्या खिचड़ी पका रहे हैं, उनकी शादी लीगल है कि नहीं लीगल है। तो 2011 की ही दो जज की डिवीजन बेंच सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया था कि चाहे पेरेंटल प्रॉपर्टी हो चाहे एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी हो, भाई वैलिड हो मैरिज चाहे ना हो, बच्चों को अधिकार मिलेगा, पेरेंटल प्रॉपर्टी में भी एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी में। लेकिन 2011 में सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट में एक चीज को लेकर प्रॉब्लमेटिक चीज हो गई थी कि एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी कब पेरेंट्स की हुई है कैसे पता चलेगा। मतलब मान लो ये पेरेंट है, इनके कुछ लीगल बच्चे हैं कुछ लीगल बच्चे हैं। अब इन पेरेंट्स को इनके पेरेंट्स से एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी मिली तो उन एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी का भी बच्चों के ऊपर हक है, इलीगल बच्चों के ऊपर। इलीगल बच्चों को अदरवाइज मत लीजिएगा, आप समझ गए मैं किस रिस्पेक्ट में बोल रहा हूं। अब एक्चुअली में ये एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी पेरेंट के नाम कब हुई, इसको आप कैसे तय करोगे? तो ये बात डिवीजन बेंच 2011 में डिसाइड नहीं कर पाई थी और यही बात अब पहुंच चुकी है तीन जज की बेंच के बाद, जिसको लीड कर रहे हैं chief justice of India D Y Chandrachud साहब। तो अभी की जो तीन जज की बेंच बैठी है वो भी अपना व्यू पॉइंट ये तो दे चुकी है इनफॉर्मली कि हाँ भाई 16 क्लॉज 3 हिंदू मैरिज एक्ट के अंदर चाहे माँ बाप की शादी इलीगल भी हो तो भी बच्चों को पेरेंटल और एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी मिलेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी उनके माँ बाप के नाम पे कब हुई, इस बात को लेके अभी भी एक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को डिसीजन लेना बाकी है, इसलिए अभी फाइनल जजमेंट इस पर्टिकुलर केस में नहीं आया है। जब भी ये फाइनल जजमेंट आएगा मैं डेफिनेटली आपके साथ डिस्कस करूंगा। और फाइनली एक आरटीआई रिस्पॉन्स में रैगिंग रिलेटेड आरटीआई थी, यूजीसी से पूछा गया कि भाई कितने बच्चों की रैगिंग की वजह से मौत हुई है, तो यूजीसी ने ओवरऑल बोला है कि 2018 से लेकर पिछले साढ़े पांच सालों में 25 बच्चे सुसाइड के थ्रू मर चुके हैं। यहाँ पे यूजीसी के डाटा बोलता है। Right to information query file की गई थी आरटीआई एक्टिविस्ट चंद्रशेखर गौर के द्वारा, ठीक है ना। 1 जनवरी 2018 से लेकर 1 अगस्त 2023 के बीच में 25 बच्चे सुसाइड कर चुके हैं। महाराष्ट्र तमिलनाडु में 4 डेथ्स ईच हुई, उड़ीसा में 3 डेथ्स, आंध्र प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, तेलंगाना में 2-2 डेथ्स हुई हैं। 4 केसेस जो सुसाइड के हैं वो तमिलनाडु में है, 3 चेन्नई में है, एक Indian Institute of Technology Madras में, एक जय गोविंद हरि गोपाल अग्रवाल अग्रसेन में। तो आपको यहाँ पे स्पेसिफिक डाटा दे रखा है, हालांकि इतना स्पेसिफिक डाटा काम का है नहीं। इन 25 केसेस में 8 सुसाइड केसेस 2018 के हैं, 2 2019 के, 2 2020 के, 4 2022 के और 9 2023 के। इन सब चीजों को सॉर्ट आउट करने के लिए क्या बोला जा रहा है, तो यूजीसी के चेयरमैन साहब ने बताया कि यूजीसी एक 24/7 एंटी रैगिंग हेल्पलाइन मतलब मेंटेन करता है, किसके लिए? स्टूडेंट्स के लिए। इनफैक्ट अगर आप देखो तो Sanjeevani society for mental health society, ये इससे रिलेटेड है, ऑथर ये भी बोल रहे हैं कि इनकी भी एक हेल्पलाइन चल रही है यहाँ पे, तो जो लोग सोसाइटी से रिलेटेड डिस्ट्रेस फेस कर रहे हैं वो यहाँ पे भी कॉल कर सकते हैं। तो यूजीसी का जो एंटी रैगिंग सेल है वो कोशिश करता है to serve as a bridge between the students and educational authorities. Reports और कंप्लेंट्स जो रिसीव होती हैं हेल्पलाइन के अंदर, उसमें समय पे अप्रोप्रिएट टाइम पे एक्शन लेने की कोशिश की जाती है ताकि कुछ अनवांटेड और कुछ अनकॉल्ड फॉर यहाँ पे ना हो जाए।
यूजीसी इंफॉर्मेशन इकट्ठा करता है हेल्पलाइन के बेसिस पे। वहां पे ये समझने की कोशिश की जाती है कि बच्चों को एक्चुअली में असिस्टेंस चाहिए क्या, उनकी डिस्ट्रेस कॉल एक्चुअली में किससे रिलेटेड थी। बहुत सारी डिस्ट्रेस कॉल यूजीसी में आती हैं पूरी दुनिया भर से। यहाँ पे यूजीसी के चेयरमैन साहब का ये भी बोलना है कि बहुत दुख की बात है कि जो डिस्ट्रेस कॉल्स है और ये जो सुसाइड रिलेटेड इंस्टेंसेस हो रहे हैं, ये इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेजेस में हो रहे हैं। यूनिवर्सिटीज तो ऐसी जगह है जहां पे बच्चे फ्रीली आपस में एक दूसरे के साथ बात कर सकें, प्रोफेशनल हेल्प मांग सकें, लेकिन यहाँ पे सुसाइड्स एक कॉम्प्लेक्स और मल्टीफैसेटेड चैलेंज है। यूजी रेजुलेशन इस पर्टिकुलर मेनेस को कर्व करने की कोशिश कर रहा है, लड़ने की कोशिश कर रहा है। स्टूडेंट्स, टीचर्स और पेरेंट्स को एजुकेट करने की जरूरत है, हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। इस प्रकार की बातें यहाँ पे ये कर रहे हैं। तो thank you for watching friends, यहाँ पे लेक्चर खत्म कर रहा हूँ। काफी कुछ आपको यहाँ पे सीखने को मिला होगा। I just hope आपको अगर कुछ you know कुछ एडिशंस चाहिए, कुछ और इंप्रूवमेंट्स चाहिए इस वीडियो में, तो डेफिनेटली मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। Thank you for watching friends, have a great day. पढ़ते लिखते।